आज हम सूजी से झटपट बनने वाला क्रिस्पी नाश्ता बनाएंगे, जिसे लंबे समय के लिए स्टोर भी किया जा सकता है। ये नाश्ता बहुत ही कम सामान में बनकर तैयार हो जाता है और जो इसे खाता है ना, वो खाते खाते रुक नहीं पाता है। तो आप भी kitchen में कम समय देकर ये नाश्ता ज़रूर बनाएं, जो सभी को बहुत ही पसंद आए और जिसे लंबे समय तक स्टोर भी किया जा सके। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Zaika apne kitchen ka। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप के करीब पानी। आप यहाँ पर मेजरमेंट के लिए कोई कटोरी या कप भी ले सकते हैं और इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब नमक। नमक को हम इसमें डाल देंगे और गैस को हम कर देंगे ऑन। तो यहाँ पर हम पानी को अच्छे से बाउल होने तक पका लेंगे। जब पानी में हल्का सा बाउल आ जाएगा तो हम चम्मच की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब लहसुन अदरक का पेस्ट। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह खाली अदरक का भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इसमें प्याज को हल्का सा कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसमें अब हम डालेंगे एक कप के करीब सूजी। यहाँ पर हमने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप सूजी को लेकर ग्राइंडर में हल्का सा ग्राइंड कर लीजिए। तो यहाँ पर हम सूजी को डालते जाएंगे और एक चम्मच की हेल्प से हल्के से मिलाते जाएंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। तो यहाँ पर सूजी की एक खासियत होती है कि सूजी को अगर आप गर्म पानी में डालेंगे तो जो सूजी है वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है। तो यहाँ पर जो सूजी है उसने पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो यहाँ पर जो सूजी है वो पानी में अच्छे से घुल चुकी है। तो यहाँ पर इस स्टेज पर आपको पानी को ज़्यादा नहीं डालना है। आप कोई कटोरी या कप ले लीजिए, उससे मेजरमेंट करके डाल लीजिए। इस स्टेज पर अगर पानी ज़्यादा हो गया तो हमें आगे डो बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी। तो गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसको यहाँ पर ठंडा होने देंगे। जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, तो यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है और यहाँ पर हमने एक बड़े आलू को उबाल कर अच्छे से छील लिया है और यहाँ पर हम कद्दूकस की हेल्प से इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो मैशर की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन अगर हम कद्दूकस की हेल्प से कद्दूकस करेंगे ना तो इसमें एक भी लम्स नहीं रहेगा। तो यहाँ पर हमने आलू को कद्दूकस की हेल्प से कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ पर आपको इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है कि इसमें एक भी मोटा टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। तो आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो यहाँ पर जो सूजी का डो था वो भी रूम टेम्परेचर पर आ चुका है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे और इसमें अब हम डालेंगे चावल का आटा। तो यहाँ पर हमने तीन से चार बड़े चम्मच चावल का आटा लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह अरारोट या बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। और इसमें अब हम डालेंगे एक चम्मच के करीब रेड चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके फ्लेवर को और ज़्यादा बढ़िया बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे आधा छोटे चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर।
और इसमें अब जाएगा एक चम्मच के करीब चाट मसाला। ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा चाट मसाला है, वो हम इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर हम नमक पहले ही डाल चुके हैं और इसको हाथों से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप नमक थोड़ा और डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमें हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस हम सारी चीज़ों को अच्छे से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर जो सारी चीज़ें हैं उनको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना। सूजी, आलू और जो यहाँ पर हमने सारे मसाले डाले हैं उनको हाथों की हेल्प से हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बिल्कुल डो जैसी शेप में आ चुका है। सूजी पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेती है तो इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं है। अगर इसमें ज़रा सी भी नमी है तो यहाँ पर हमने जो चावल का आटा डाला है तो यहाँ पर अगर एक्स्ट्रा नमी होगी वो भी एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने आटे को मसलते हुए गूंद कर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है। जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, तो यहाँ पर हमने जो डो है वो ले लिया है हाथ में और यहाँ पर मैं आपको दो से तीन शेप बनाकर दिखाऊंगी जो कि आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हाथ में डो लिया है और इसको यहाँ पर हमें रोल कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया डिज़ाइन बनकर तैयार हुई है जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो यहाँ पर जो एक डिज़ाइन है वो हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा डो और लिया है और इसको यहाँ पर हमने दो पार्ट कर लिए हैं और यहाँ पर हम इसको पतला सा रोल कर लेंगे हाथों की हेल्प से। तो यहाँ पर हमने दोनों हाथों की हेल्प से इसका जो रोल है वो बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो यहाँ पर हम इसको गोल शेप दे देंगे। इसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है लेकिन ये बहुत ही ईजी बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। बस आपको हल्का सा इसको फ्लैट करना है, मतलब हल्का सा थोड़ा सा रोल करना है और इसको बिल्कुल पतला शेप देना है और इसको हल्का सा मोड़ देना है और बस हम इसके किनारों को अच्छे से चिपका देना है ताकि ये तेल में जाकर खुली नहीं और ये बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर मैं इसका तीसरा शेप देने जा रही हूँ। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डो लिया है और इसको यहाँ पर हमने रोल कर लेना है। यहाँ पर हमने बिल्कुल सिलेंडर कर लेना है। ये बहुत ही आसान शेप है, ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार भी हो जाता है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो यहाँ पर बस हमें एक चाकू लेना है और इसको यहाँ पर छोटे-छोटे शेप में काट कर देना है और ये बहुत ही आसान और जल्दी बनने वाली रेसिपी है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर दें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने बढ़िया इसके जो बाइट है वो बनकर तैयार हो चुके हैं और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमने इस तरह से सारे बाइट बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ पर जो थोड़ा डो है वो हमने और ले लिया है और इसको यहाँ पर हम हाथों की हेल्प से हल्का सा रोल करेंगे और इसको बिल्कुल सिलेंडर कर लेंगे। बिल्कुल पतला सा रोल हमें बनाकर तैयार करना है और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, हर कोई इसको बना सकता है। तो यहाँ पर बस हमें चाकू की हेल्प से इसके छोटे-छोटे से बाइट काट लेना है और ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। अगर आपने इसको एक बार खा लिया ना तो आप इसको खाते रह जाएंगे। तो यहाँ पर हमने इसके छोटे-छोटे बाइट काट कर इस तरीके से कर लिए हैं और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पर जो थोड़ा सा रोल था वो हमने और थोड़ा सा पतला कर लिया है और इसके भी यहाँ पर हमने छोटे-छोटे से बाइट कर लेने हैं। और ये देखिए कितने आसान है ना इसको बनाना।
कोई भी इसको बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकता है। तो यहाँ पर जो सारे बाइट थे वो हमने इस तरीके से बनाकर तैयार कर लिए हैं और ये देखने में भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। तो चलिए जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है और गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम कर दिया है और जो यहाँ पर सारे बाइट्स हैं उसको हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक दूसरे में बिल्कुल भी चिपके नहीं है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि झाग झाग ऊपर आ गया है और जो ये बाइट्स है वो पैंदे में है। तो यहाँ पर हम इसको झरे की हेल्प से हल्का सा चला लेंगे। तो यहाँ पर जब ये सेट हो जाएंगी ना तो इसको हमें हल्का सा चला लेना है और ये आपस में चिपकती नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका जो कलर है वो हल्का हल्का सा गोल्डन आने लगा है। तो यहाँ पर हम इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे और जैसे जैसे ये फ्राई होती जाएंगी तो ये अंदर से खोखली होती जाएंगी। खोखली होने की वजह से ये ऊपर तैरने लगेंगी। तो यहाँ पर ये ऊपर तैरने लगी हैं, इसका मतलब ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। आप इसको हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी फ्राई ना करें वरना ये हल्की सी कच्ची रह जाएंगी। तो यहाँ पर हमने इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई किया है और हल्की होने की वजह से ये ऊपर आ जाती हैं और इनके जो झाग हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। तो यहाँ पर इनका जो कलर है वो हल्का हल्का सा गोल्डन आने लगा है। तो बढ़िया सा इनमें सुनहरा कलर आ गया है और ये बहुत ही अच्छी लग रही हैं। तो इस स्टेज पर इनको हम बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर हमारी कोई भी बॉल फटी नहीं है और बहुत ही परफेक्ट शेप में बनकर तैयार हुई हैं। तो इनको हम बाहर निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हम दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेते हैं। तो उसी ऑयल में जो हमने रिंग बना के रखे थे उसको हम एक एक करके इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो इसको भी हम उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं कि अच्छे से इनका जो झाग है वो हट चुका है और ये बिल्कुल खोखली हो चुकी हैं और ये तैरकर ऊपर आ गई हैं। तो इनको भी हम पलट लेंगे और इनको भी हम अच्छे से गोल्डन सुनहरा कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो सबसे अच्छी बात है कि बिल्कुल भी ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो इनका जो कलर है वो हल्का हल्का सा गोल्डन आ चुका है, तो ये बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। तो इनको अब हम इस स्टेज पर बाहर निकालेंगे और ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारे स्वीट से पोटैटो बाइट्स। तो इसको यहाँ पर मैं सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। और ये देखिए, मैंने ढेर सारे कुरकुरे टेस्टी स्नैक्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। यकीन मानिए ये इतने ज़्यादा टेस्टी हैं कि जब आप एक पीस खाएंगे ना तो पूरी प्लेट चट कर जाएंगे और बच्चे तो आपसे रोज़ रोज़ इसको बनवा कर खाएंगे। तो चलिए देर किस बात की, यहाँ पर मैं आपको एक बाइट तोड़ कर दिखाती हूँ। वाह, कितनी ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से क्रंची बनी हुई है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है। मैंने इसको टोमेटो केचप के संग सर्व किया है, आप चाहें तो इसको पुदीने की चटनी के संग भी सर्व कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि ये एक बूंद भी ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारे झटपट बनने वाले कुरकुरे यूनिक स्टाइल स्नैक्स। लग रहे हैं ना यम्मी? ज़रूर बनाइए, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, झटपट बन जाती है वो भी कम समय में। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है, बस बनाए जाओ और खाए जाओ और सभी से तारीफ पाए जाओ।
तो आप भी जल्दी से kitchen में जाएं और झटपट बनने वाला ये नाश्ता ज़रूर बनाएं और कैसा बना कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। यदि अच्छा बना हो तो एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल Zaika apne kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, जिससे आपको हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। और वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों, फैमिली मेम्बर्स को इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका मज़ा उठा सकें। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। इसी तरह से हम आपके लिए नई नई वीडियो लाते रहेंगे, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।